अगर आपको जाना है कि इंडिया में किसी चीज की प्राइस 10 रुपे है तो क्या बाकी कंट्रिस में उसकी प्राइस ज्यादा रहेगी या फिर कम रहेगी यह बाद जाने के लिए वीडियो को एंटक जरूर देखना बहुत पहले कैनडा के साइंटिस्टों ने मुर्गियों पर एक टेस्स किया था टेस्स कुछ इस प्रकार का था कि मुर्गियों को कौन सा म्यूजिक सुनाने पर वो ज्यादा अंडे देती है उस टेस्ट में पता चला कि मुर्गियों को पॉप म्यूजिक सुनाने पर वो ज्यादा अंडे देती है Fact No.4 क्या आपको बता है कि October से कैसा जानवर है जिसके अंदर 9 दिमाग, 3 दिल और blue रंग का blood उसके अंदर पाया जाता है क्या यह बाद आपको बता थी मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताना Fact No.3 आज तक सबसे fastest चीज लाइट को माना जाता है लेकिन क्या आपको बता है कि लाइट को सूरत से धर्दी पर आने के लिए कितना समय लगता है वैल, researchers इसका अंसर बताते है 8 मिनिट और 20 सेकंड्स Fact No.2 आपने कभी ना कभी किसी ना किसी से ये बात जरू सुनी होगी कि धर्दी का 70% हिस्सा पानी का होता है लेकिन अगर हम इसे डीटेल में देखे तो धर्दी का सिर 60% हिस्सा पानी से गिरा है और बाकी का 10% आइस से गिरा है Fact No.1 क्या आपको भी ऐसा रखता है कि जो चीज़ें इंडिया में 10 रुपे में मिलती है क्या हो चीज़ें बाकी की कंट्रिस में सेम रेट पे मिलती होगी तो ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि जो लेस हम इंडिया में 10 रुपे में खरीते है वही लेस हमें अमेरिका में 15-20 रुपे के बीच में पढ़ेगा वैसे ही इंडिया में हम 1 लीटर दूट 50 रुपे में खरीते है वही एक लिटर दूद की प्राइस हमें अमेरिका में एक डॉलर में मिलेगी एक डॉलर यानी 80 रुपे तो ऐसा क्यों है इसका रीजन यह है कि इंडिया में एक आदमी जितना कमाता है उससे कई गुना ज्यादा अमेरिका का एक आदमी कमाता है इसी देव वहाँ की चीजों की प्राइस यहां से ज्यादा है वीडियो पसंद नहीं तो लाइक करना चानल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मैं मिलताव आप से अगरी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई